Hello students, welcome to O Level Guruji. Student, जैसे कि आप लोग पता है, O Level Guruji चैनल पर लगातार आप लोग के लिए ओ लेवल की क्लासेस अपलोड हो रही हैं, चाहे वो M1 हो, M2, M3 या M4, सभी की क्लासेस हम आप लोग के लिए रेगुलर अपडेट कर रहे हैं। अभी मैं आप लोग के लिए लेके आया हूँ शाम के 7 बजे टपल के सबसे महत्वपूर्ण 50 प्रश्न जो कि रिपीट हो रहे हैं काफी टाइम से। ठीक है, 14 तारीख, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 तारीख में से जितने भी क्वेश्चन आप लोग के टपल से रिलेटेड आ रहे हैं वो सारे क्वेश्चन मैं आप लोग के लिए लेके आया हूँ। तो चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बगल में बने हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे सारी जो भी टॉपिक वाइज मैं आप लोगों के लिए मैंने आज एक टॉपिक वाइज जैसे अभी मैं आपको टपल के प्रोवाइड करा रहा हूँ, कल मैंने आप लोगों को लिस्ट के टॉप 50 क्वेश्चन प्रोवाइड कराए हुए, तो अगर आपने नहीं देखे तो टॉप 50 क्वेश्चन में काफी क्वेश्चन रिपीट होने वाले हैं और टपल से क्वेश्चन भी जो भी आज हम लोग यहाँ पर कंप्लीट कवर करेंगे वो भी हमारे रिपीट होंगे। इसके बाद एक घंटे बाद आप लोग को मैं डिक्शनरी के 50 क्वेश्चन प्रोवाइड कराने वाला हूँ, तो जल्दी से आप लोग इससे क्लास को देखने के बाद उस वाले क्लास को भी जरूर देख लीजिएगा। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन के लिए बगल में बने हुए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि जैसी वो क्लास अपलोड होती है सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन पहुंच सके। ओके, आपने अगर अभी तक हमारी प्रीवियस क्लासेस की वीडियो नहीं देखी है तो सिंपल से आपको एक काम करना है, आपको यूट्यूब पर आना है। यूट्यूब पर आने के बाद आपको बस यहाँ पर ये हमारी यूट्यूब पर आने का playlist पर आ जाना है। ठीक है, जैसे कि आप लोग ऑलरेडी अवेयर हैं, और ये हमारी वेबसाइट है careersknowledge.in। इस वेबसाइट पे आप लोग क्या मिल जाएंगे, एमसीक्यूज की पीडीएफ वगैरह मिल जाएगी। ठीक है, पीडीएफ अगर आप परचेस करना चाहते हो तो आज हमारा ऑफर चल रहा है, जस्ट रुपीज में आपको बता देता हूँ, 149 रुपीज में आपको 1000 प्लस एमसीक्यू हमारी तरफ से बिल्कुल दिए जा रहे हैं। बिल्कुल एक ऑफर चल रहा है, मकर संक्रांति ऑफर है, जिसमें हम आपको 90% ऑफ में ये पीडीएफ दे रहे हैं। 90% ऑफ में आपको 1000 प्लस एमसीक्यू मिलेंगे। सारे एमसीक्यूज आप लोगों को यहीं से देखने के लिए मिलेंगे। हमारे चैनल पर आ जाना है। ठीक है, चैनल पर आने के बाद आपको एक छोटा सा काम करना है, यहाँ playlist को आप लोग को देख लेना है। जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपको आ जाना है playlist पे। यहाँ पर हमने आप लोगों के लिए 3000 से भी ज्यादा प्रश्न बना रखे हैं एमसीक्यू के। तो आप लोग एक तो हमारी ये वाली playlist देख लीजिए, O level Python M3 R5 2024 के लिए, और दूसरी आप स्पेशल एमसीक्यू के लिए पाइथन एमसीक्यू 2024 वाली playlist को देखिए, तो इसमें भी आप लोगों को मिल जाएंगे सारे एमसीक्यूज। हम आप लोग के लिए वही ला रहे हैं जो आपके एग्जाम में आ रहे हैं, और आज भी हम वो एमसीक्यू लेके आए हैं जो रिपीट हो रहे हैं। ओके, तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी जरूर करिए। अभी हम लोग चलते हैं आज की क्लास की तरफ, देर ना करते हुए। बाकी हमारी वेबसाइट पे आप विजिट करिए और टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आप लोग को कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी, आप वहां पर हमसे जुड़ सकते हैं। और साथ ही साथ हमारी वेबसाइट पर भी विजिट करिए, जिसपे आप लोग को काफी एमसीक्यू मिल जाएंगे। ठीक है, अभी हम देर न करते हुए अपनी क्लास की तरफ चलने वाले हैं, तो चलते हैं आज की क्लास की तरफ, देख लेते हैं आज टपल के हमारे कौन से क्वेश्चन है और जो रिपीटेड हो रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन है, which of the following create a tuple. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट है, कौन सा ऑप्शन टपल क्रिएट करेगा? तो देखो पहला तो करेगा नहीं, दूसरा बताइए सेकंड वाला बिल्कुल सही है, तो आंसर आएगा सेकंड बिल्कुल सही, और ये दोनों तो नहीं है। नेक्स्ट है, which of the following is a Python tuple. Tuple की पहचान क्या होती है? जो हमारे ब्रैकेट होते हैं, राउंडेड ब्रैकेट होते हैं, कॉमा सेपरेटेड वैल्यू होती है। तो जिसने भी आंसर डी लगाया बिल्कुल सही लगाया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, what is the data type of this. अब देखिए इसको आप देख के ये मत समझिएगा कि ये टपल है। ठीक है, काफी स्टूडेंट इसमें क्या लगाएंगे, टपल लगाएंगे, बट आपको टपल नहीं लगाना, ये क्या है, एक इंटीजर है। ठीक है, आंसर आएगा इंटीजर। अगर इसके आगे कॉमा लग जाता है इस तरह से तो ये बन जाती है आपके टपल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, choose the correct option with respect to Python. तो बताइए जरा पाइथन के रिस्पेक्ट में कौन सा ऑप्शन सही है। Both tuple and list are mutable, ये तो गलत हो गया। Tuple and list are immutable, ये भी गलत है। Tuple are immutable while list are mutable, बिल्कुल सही है। टपल में हम लोग वैल्यूज चेंज नहीं कर सकते, लिस्ट में हम लोग कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, suppose t equal to this, which of the following is incorrect. तो बताइए इनमें से कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे, कौन सा ऑप्शन इसमें गलत है। फिफ्थ नंबर में पूछा जा रहा है। तो देखिए ये वाला स्टेटमेंट गलत हो गया क्योंकि ये म्यूटेबल वाली प्रॉपर्टी है, जबकि यहाँ पर टपल हमारी इम्यूटेबल होता है, कभी भी हम अपडेट कर ही नहीं सकते हैं टपल के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if a 1 2 3 4, तो वो पूछा इस स्टेटमेंट को जब हम एग्जीक्यूट करेंगे स्लाइसिंग को तो आंसर क्या आएगा। सिंपल सा क्वेश्चन है, क्या आएगा, 2 3 आ जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, is the following Python code is valid. यहाँ पूछना है क्या ये पाइथन कोड यहाँ पर वैलिड है। 1 is printed, no printed, yes 1 2 3 printed, या फिर यस 1 2 3 is printed. तो और यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट का और यहाँ पे कॉलन, यहाँ पे देखेंगे आपको राउंडेड ब्रैकेट, ठीक है। तो 7 नंबर का आंसर क्या आएगा, इस तरह से बिल्कुल सही आएगा, इस तरह से ही प्रिंट होके आएगा क्योंकि ये 1 ए की वैल्यू 1 है, बी की 2 है, सी की 3 है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, is the Python following code is valid. Again पूछ रहे हैं क्या ये वैलिड है। देखिए अब ये वाला जो कोड है ना ये वैलिड नहीं है क्योंकि यहाँ पर आर्गुमेंट हम वैल्यू दे रहे हैं 3 की और यहाँ पर स्टोर कितना कर रहा है, 2 को हम स्टोर कर रहे हैं, तो ये क्या है, ये गलत है, too many value of unpack, तो ये रहेगा इनवैलिड आपका। नेक्स्ट है चूज the correct option. इनमें से कौन सा ऑप्शन बिल्कुल सही है पूछ रहे हैं, तो सही ऑप्शन बताइए आप लोग। जिन्होंने भी आंसर नंबर सी लगाया बिल्कुल सही है। In Python a tuple can contain both integer and strings, ठीक है, ये वाला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what will be the output of the below Python code. यहाँ पर एक पाइथन में जो हमारा टपल बनी हुई है, फिर टपल 1.pop लगा हुआ है, फिर यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, प्रिंट कर रहे हैं। तो पूछ रहा है यहाँ पर होगा क्या, तो देखिए 10 नंबर है, जब उसमें हमारी टपल इम्यूटेबल है तो ये ऑपरेशन भी परफॉर्म नहीं होगा, तो क्या आएगा यहाँ पर, एरर आने वाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what will be the output of the following Python code. Again एक आउटपुट पूछ रहे हैं, इसका स्लाइसिंग यहाँ पर परफॉर्म कर रहे हैं 11 नंबर में, तो क्या आएगा आपका 0 1 1 से स्टार्ट होगा, 2 और 4 प्रिंट करेगा क्योंकि ये आपका क्या चलता है, एक कम चलता है, तो बी आपका रहेगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, what will be the output of the following Python code. Again एक हमें पाइथन कोड का आउटपुट पूछ रहा है हमसे, तो बताइए जरा क्या आउटपुट रहेगा। सेम क्वेश्चन है, ऑलरेडी 2, 4 रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following is used to create a empty list. तो बताइए जरा कौन हमारा एम्प्टी लिस्ट को क्रिएट करता है। यहाँ पे बात किसकी, कोई एम्प्टी सेट। सेट के लिए हम लोग कैसे सेट को क्रिएट करते हैं, सेट मेथड के द्वारा हम लोग एम्प्टी सेट को क्रिएट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following output of the following code. ठीक है, अब यहाँ पे क्या एक सेट गिवन है, सेट का एस डॉट यूनियन किया हुआ है, फिर हमने यहाँ पे ऑपरेटर लगाया, तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे 40 नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है, तो इसका आंसर जो आएगा वो इस तरह से आएगा आपका, एरर इसमें आएगी 1 2 3 4 और फिर इसमें एक एरर जनरेट होगी, तो 14 का सी बिल्कुल सही हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following what will be the output of the following Python code. ठीक है, यहाँ पर ए है, बी है, अब यहाँ पूछ रहा है इसका आउटपुट क्या आएगा। 15 नंबर के क्वेश्चन में क्या आएगा, ये फॉल्स आने वाला है इसका आउटपुट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है what will be the output of the following code. Again पूछ रहे हैं, तो देखिए दो टपल यहाँ पे दी हुई है और बीच में किसका काम करेगा, कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर काम करेगा। तो यहाँ पर 1 2 3 4 आंसर रहेगा, तो बी बिल्कुल सही है जिसने भी लगाया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, what will be the output of the below Python code. Again यहाँ पे एक पाइथन कोड है, पूछ रहे हैं इसका आउटपुट क्या है। ये बहुत सिंपल है, रिप्लिकेशन ऑपरेटर का काम कर रहा है और जिन्होंने भी आंसर लगाया सी बिल्कुल सही है क्योंकि इसमें रिपीट हो जाएगी हमारी टपल। नेक्स्ट क्वेश्चन है what will be the output of the following Python code. Again एक पाइथन कोड है और जॉन को हम यहाँ पे कर रहे हैं और ये एक्चुअली पाइथन कोड है ना। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर इन्होंने इस तरह से तो नहीं दिया कि टपल है, तो ये आपको पता है डिक्शनरी है, डिक्शनरी में कीज को हम लोग करते हैं तो वैल्यूज हमें मिलती है। Next what is the output of the line of code shown in the blue. यहाँ पर एक s1 equal to this है और फिर हम क्या कर रहे हैं, सबसेट मेथड का यूज कर रहे हैं। तो 19 वाले का बताइए जरा आंसर क्या है, बिल्कुल सही रहेगा, जिसने भी ट्रू लगाया बिल्कुल सही लगाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what will be the output of the following Python code. अब बताइए जरा इस कोड का आउटपुट क्या है। 20 नंबर का क्वेश्चन है और फिर वही बात हो गई कि यहाँ पे इम्यूटेबल वाली हम लोग यहाँ पे म्यूटेबल वाली प्रॉपर्टी लगा रहे हैं यहाँ पे, जबकि कुछ भी नहीं हो सकता, टपल हमारी इम्यूटेबल होती है, तो error as tuple is immutable. ठीक है, टपल में हम लोग लिस्ट वाले ऑपरेशन परफॉर्म नहीं कर सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन है what will be the output of the below Python code. यहाँ पे कुछ इन्होंने एक टपल क्रिएट किया है, पूछा -3 : 0 करेंगे तो इसका आउटपुट क्या आएगा। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, क्या आएगा, ब्लैंक आ जाएगा। नेक्स्ट है what will be the output of the following Python code. यहाँ पर क्या है, टपल गिवन है और अपेंड मेथड हमने यहाँ पे लगा रखा है, तो पूछ रहा है इसका आउटपुट क्या आएगा। 22 नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर एरर आएगी पहली बात तो, क्योंकि इतने अपेंड मेथड फिर से वही वाली बात आ जाएगी क्योंकि जो टपल है वो क्या है, इम्यूटेबल है, इम्यूटेबल में तो हम कुछ कर ही नहीं सकते हैं ये सब। नेक्स्ट है which of these set is not true. Set के लिए कौन सी बात यहाँ पे सही नहीं है ये पूछ रहे हैं। तो 23 नंबर का क्वेश्चन है, क्या रहेगा इसमें answer, mutable data type, immutable data type, allow duplicates value, तो क्या है इम्यूटेबल डेटा टाइप, जिसने भी बी लगाया है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आ जाते हैं 24 नंबर पे, which of the following is not the correct syntax for creating a set. बताइए जरा कौन सा यहाँ पे करेक्ट सिंटेक्स नहीं है, और जिसने वो समझ ही गए होंगे आप लोग, ये वाला यहाँ पे करेक्ट सिंटेक्स नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of these about a frozen set is not true. बताइए फ्रोजन सेट के लिए कौन सी बात सही नहीं है, तो क्या है म्यूटेबल डेटा टाइप, ये वाली बात सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following Python code, what will be the syntax of the following Python code. अब बताइए जरा यहाँ पे क्या आंसर आएगा। 26 है, 26 का जिसने भी लगाया फ्रोजन सेट बिल्कुल सही लगाया है, सी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं what will be the output of the below Python code. Again एक पाइथन कोड हमें गिवन है और पूछ रहा है इसका आउटपुट क्या आएगा, तो एक टपल है, टपल 1 इंटू this यहाँ पे हमने 2 किया है और फिर लेंथ हम यहाँ पे कैलकुलेट कर रहे हैं। तो देखिए जब कुछ है ही नहीं उस टपल में तो जीरो ही आएगी लेंथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है what will be the output of the following Python code. एक पाइथन कोड दिया है और यहाँ पर ए और यहाँ पे कॉमा किया है 3, तो आप यहाँ पे समझ गए होंगे इसका आंसर क्या आएगा। तो आप देखेंगे यहाँ पे 4 और 3 7, 7 और 2 9 और 9 के अंदर फिर हमने ए पास किया तो 9, 3 कितना हो जाएगा 12।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which what will be the output of the following Python code. Again है, और ये वाला जो आउटपुट है 29 नंबर क्वेश्चन में सिंपल भी है, यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका 7, 6 स्वैपिंग हो जाएगी इसके द्वारा। नेक्स्ट है tuples can not be made keys of a dictionary. क्या ऐसा बात बिल्कुल सही है, ट्रू या फॉल्स? तो आंसर आएगा फॉल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है is the following Python code valid. बताइए इनमें से क्या ये पाइथन कोड वैलिड है 31 नंबर पे? तो yes, the entire tuple is deleted. लेकिन वो इस तरह से पूछ रहा है यहाँ पे क्योंकि टपल 1 मिनट, इसको अगर हम इस पे एग्जीक्यूट करें 1 2 3 4, मैं आपको बता देता हूँ। चलिए इसको मैं इस तरह से आपको एग्जीक्यूट करके बताता हूँ। 31 नंबर का क्वेश्चन है। 31 नंबर के क्वेश्चन में इसको हम यहाँ पे एग्जीक्यूट करते हैं, इस वाले स्टेटमेंट पे हम एग्जीक्यूट करते हैं और फिर हम यहाँ पे लगाते हैं डेल डेल ए और एक बार हम प्रिंट करके देख लेते हैं ए को। तो देखिए क्या बोल रहा है, name A is not defined, A is not defined. Actually क्या है, वही है ना कि यहाँ पर इसको अगर हम इस तरह से ना करके एक काम करते हैं, आपको उस मोड पे करके बताते हैं, इस वाले मोड पे। तो और फिर हम यहाँ पे क्या लगाएंगे, डेल ए डेल ए, और फिर प्रिंट करते हैं हम लोग यहाँ पर ए को, ठीक है। और आपको अगर कोई डाउट वगैरह हो तो आप एक काम किया करें, ए को इस तरह से प्रिंट कर लें और फिर F5 press करें और यहाँ पे एग्जीक्यूट करके देखिए, पहले टपल प्रिंट होती है आपकी कि नहीं होती, अभी हम लोग को देखने के लिए मिलेगा। तो देखिए पहले तो टपल प्रिंट हुई और फिर क्या है, ए is not defined. तो क्योंकि क्या है, पूरी जो टपल हो गई होगी वो डिलीट हो गई होगी, है ना। तो इस कंडीशन में इसका आंसर क्या आएगा, yes the entire tuple is deleted, delete हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग। 31 नंबर में ये आंसर आएगा बी बिल्कुल सही। नेक्स्ट है 32, is the following Python code valid. क्या ये पाइथन कोड वैलिड है? यहाँ पर ए को प्रिंट करेगा क्या, यहाँ पे 32 नंबर में प्रिंट होगा? तो ए में पूरी वैल्यूज यहाँ पर दे रहे हैं, इसको भी मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ ताकि ये वाली भी आप लोगों को क्लियर समझ में आ जाए। ए में लिखा है 2 3 4 5, ओके। तो एक काम करते हैं, ए में स्टोर करते हैं 2 3 4 5, तो ए इक्वल टू 2, 3, 4, 5, और फिर हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर ए को कर रहे हैं। तो क्या आ रहा है, पूरा यहाँ पर हमारा प्रिंट होके आ रहा है। तो आंसर क्या रहेगा, यस 2, 3, 4 5 प्रिंटेड। तो 32 का सी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है 33 नंबर, जिस पर लिखा हुआ है what will be the output of the following Python code. दोनों ही यहाँ पे कोड है, पूछ रहा है यहाँ पे ए को प्रिंट करेंगे तो आंसर क्या आएगा, ट्रू आएगा, फॉल्स आएगा, 1, 2 आएगा या इनवैलिड ऑपरेशन होगा। तो 33 का बताइए जरा क्या लगाया है। 32 का आप लोगों ने सी लगाया तो बिल्कुल सही लगाया, 33 का जिसने भी लगाया ट्रू बिल्कुल सही है। तो 33 का आंसर रहेगा ट्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, set members must not be hashable. बताइए जरा, इसका याद रखिएगा आपको 34 नंबर में रहेगा फॉल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है what will be the output of the following Python code. Again हमें एक पाइथन कोड दिया हुआ है 35 नंबर क्वेश्चन में, अब पूछा इसका आउटपुट, तो वही है, ए को हम कर रहे हैं अपडेट के साथ आएगा तो 1, 2, 3, 4, 5 बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what will be the output of the following Python code. अब बताइए यहाँ पे पूछना है सेट किया, उसका टाइप क्या आएगा। तो देखिए यहाँ हमने क्या किया है, ऑलरेडी सेट ले लिया है, तो यहाँ पे जो क्लास आएगी इस तरह से आता है क्लास सेट, जैसे कि क्लास लिस्ट, क्लास टपल और क्लास डिक्शनरी आती है, वैसे सेट के लिए क्लास सेट लिख के आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the following Python code return result is an error. बताइए जरा क्या ये एरर आएगा, ट्रू या फॉल्स? तो आंसर आएगा ट्रू, बिल्कुल सही।
नेक्स्ट क्वेश्चन है set makes uses of, dictionary makes uses of. तो बताइए सेट कैसे बनता है, डिक्शनरी कैसे बनता है। सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लिया, सेट कैसे होता है केस और डिक्शनरी क्या होता है, कीज वैल्यूज से बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the output of the following code class set और टाइप ऑफ this. अब वो पूछ रहा है इसका आउटपुट क्या आएगा, तो 39 में आउटपुट क्या आएगा, फॉल्स, इसका आउटपुट बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, what will be the output of the following Python code. यहाँ पर यह ए रिप्लिक, यहाँ पर into into 2 for a in range 4। तो बताइए जरा इसका आंसर क्या आने वाला है। तो 0 आएगा, फिर आपके पास इसका आएगा 1, फिर आएगा 4, फिर 9, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मल्टी स्क्वायर हो रहा है तो यहाँ पे आंसर इस तरह से आएगा। तो 40 का जो रहेगा वो रहेगा बी, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, the dash function remove the first element of the set and last element of a list. तो बताइए जरा कौन सा मेथड ये वाला काम करता है। जिसने भी ए लगाया बिल्कुल सही लगाया, क्योंकि पीओपी मेथड यही काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है difference between the function discard and remove is that. तो बताइए 42 नंबर में क्या लगाया, तो जिसने भी आंसर लगाया होगा डी बिल्कुल सही है, remove thrown an error if the specified element is not present in the set, whereas discard does not thrown error in case absence of the specified element. तो आंसर जिसने भी डी लगाया बिल्कुल सही लगाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है if we have two set S1 and S2 and we want to check if all the elements in set S1 and present in S2 or not, we can use the function. तो बताइए जरा किसका हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं, तो हम लोग यूज करेंगे S2 dot is upper set S1 का हम लोग यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what will be the output of the following Python code. Again हमें एक पाइथन का कोड दिया है, इसमें S1 में हमने वैल्यू स्टोर की है और S1 dot is subset S1 हमने यहाँ पे किया हुआ है। तो बताइए जरा 44 का आंसर क्या लगाया है। जिसने भी 44 का आंसर लगाया है ए, वो बिल्कुल सही लगाया क्योंकि इसका आंसर आएगा आपका ट्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन है the output of the following code. अब यहाँ पूछना है इसका आउटपुट क्या आएगा, तो यहाँ पे टाइप लगाया, फिर यहाँ पे सेट लगाया 45 नंबर में, तो इसका आंसर क्या रहेगा, फॉल्स, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following lines of the code will result in error. बताइए जरा क्या कौन सा यहाँ पर एरर आने वाली है 46 नंबर में, तो एस सांस ये वाला यहाँ पर एरर जनरेट करने वाला है। 47 नंबर पे आते हैं बी पे, input order is preserved in set. क्या इनपुट ऑर्डर प्रिजर्व होता है सेट में, तो देखिए सेट में इनपुट ऑर्डर प्रिजर्व नहीं होता है, कहीं पर भी वैल्यू स्टोर होती है तो वो रहेगा फॉल्स। नेक्स्ट 48 नंबर क्वेश्चन है which of the following function can not be use to heterogeneous set. बताइए जरा कौन सा फंक्शन हमारा इसमें यूज होता है, तो वो होता है हमारा सम फंक्शन। तो जिसने भी आंसर लगाया है 48 बिल्कुल सही आंसर लगाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, लिखा हुआ है what will be the output of the following Python code. 5 6 या 6 5 कितना हो जाएगा 11, 11 और 7 18 और 18 प्लस 5, क्योंकि यहाँ पे सम होके आएगा तो सम होके आने के बाद कितना आएगा यहाँ पर सी, तो आंसर आएगा 23, बिल्कुल सही। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आज का हमारा, dash is not which of the following Python code is valid. यहाँ पूछना है क्या ये वैलिड है नहीं है, तो बताइए जरा क्या ये वैलिड होने वाला है।
तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा 50 का वो रहेगा यहाँ पे फॉल्स, क्योंकि क्या होता है जो आप लोग का मेथड होता है, क्या मेथड है आपका, is upper set returns true if B is proper set of A, ठीक है। इसलिए क्या है यहाँ पे प्रॉपर सेट नहीं है, इस वजह से क्या रिटर्न करेगा, फॉल्स। तो ये रहे आज के आपके 50 क्वेश्चंस, ठीक है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए, क्योंकि इसी तरह के शानदार मैं आप लोगों को क्वेश्चन लेने वाला हूँ, लेकर आने वाला हूँ, जिससे कि आप लोग सारे जितने भी क्वेश्चंस आप लोग के रह रहे हैं या आप लोग चैप्टर वाइज अगर आपने तैयारी नहीं की है तो हम आपको हर एक तरह के क्वेश्चन यहाँ पे प्रोवाइड करा रहे हैं, जिससे कि आप लोग का कोई भी क्वेश्चन यहाँ से छूटे ना, ठीक है। क्योंकि क्या है कि चैप्टर वाइज में जैसे आपने देखा तो इसमें से ही क्वेश्चन आपके रिपीट होंगे, बहुत क्वेश्चन इस बार आए हुए थे और जिसको देखने के बाद कुछ स्टूडेंट ने मुझे बताए हुए थे टपल के क्वेश्चन, तो उसी के रिगार्डिंग हमने कुछ क्वेश्चन यहाँ पे तैयार किए हुए हैं जो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाले हैं। तो चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए और नोटिफिकेशन के लिए बगल में बने हुए बेल आइकन को भी प्रेस करिए। साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, जिसमें आप लोगों को सारी अपडेट मिलती रहेगी कब कौन सी क्लास आने वाली है। और अब आईओटी की क्लास आप लोग की अपलोड होगी कल, तो आईओटी की कल एक मैराथन क्लास आने वाली है, कम से कम उसमें हम लोग देखेंगे 150 से ज्यादा क्वेश्चन। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट सेट पेपर कल हम आप लोगों के लिए करवाने वाले हैं, इसलिए बिल्कुल से सब्सक्राइब करिए। रात के 8 बजे आप लोग को आईओटी की क्लास मिलेगी। ओके, तो ये रही आज की क्लास। कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए क्लास कैसी लगी। मिलते हैं फिर हम लोग अपनी नेक्स्ट क्लास में। और अगर आपने अभी तक हमारी प्रीवियस क्लासेस वीडियो नहीं देखी है, पाइथन के बारे में कुछ एक्स्ट्रा करना है आप लोगों को, एक्स्ट्रा एमसीक्यू चाहिए तो ये playlist आप लोग के लिए बनी हुई है पाइथन की, पाइथन एमसीक्यू 2024, इसमें से देख लीजिए, सारे क्वेश्चन आप लोग को इसमें से देखने के लिए मिलेंगे। ठीक है, तो फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट।